हेलो फ्रेंट्स वेलकम एक टू माई यूटूब चैनल और आप देख रहे हैं रियान फैसन फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पुराने कपड़े से पायदान बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंट्स आप इस तरीके से बनाओगे तो आप बहुत हैं लचक नहीं आएगी तो वीडियो में एंटर माई रही है आपको इस टैप से फ्रेंट्स चोटी बना लेनी है चोटी टाइप से आपको यह डोरी बनानी है इस तरह से बनाते चले जाए आपको जितना बड़ा पायदान बनाना है आप उसके एकोडिंग डो बना सकते हैं तो फ्रेंस अगर आप चैनल पर पहले बारा चैनल को सब्सक्राइब ने कि है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना साथ में बेल आइकन प्रेस तरणा कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके बहुत ही अच्छा पायदान बनेगा फ्रेंस मैं आपको step by step तरीके से बताती चली जाओंगी इस तरह से आपको यह चोटी बना लेनी है तो फ्रेंस मैंने यह चोटी कम्प्लीट कर ली है यह देखो फ्रेंस मैंने पूरी चोटी बना ली है मैं सुई के साथ इसकी सिलाई कर दूने इस तरह से आपको फोल्ड करके दोरी को और सुई के साथ सीलना है इस तरह सीलते जाईए धागे को थोड़ा सा लूज रखना है ताकि यह लचक ना बने इसके अगर टाइट खिचुगे तो यह एक कटोरी की से प्ले ले लेगा आपको हल्की सी लूज रखनी है धागे के अंदर इस टाइप से आप बनाते चले जाए फ्रेंट्स बूती जी इसको बनाना इस तरह से यह बना दिया इस तरह से आपको चारो तरह बनाते चले जाना है यह देखो मेरे पास यह पुराना दुपट्टा था तो मैंने इसका बनाया है इस तरह से आपको सिलाई कर देनी है तो इस तरह से करते चले जाएए फ्रेंट्स आपको मैं बीच बीच में बताते रहूंगे कि आपको धागा धिला रखना है फिर फिर रिपीट कर रही हूं अगर हम धागे को टाइट लेंगे तो यह कटोरी की सेप ले लेगी पाइदान तो इसलिए हमें धागे को लूजी रखना है और उपर हाथ रखकर आप इस तरह से लाई करते चाहिए यह बिल्कुल भी लचक नहीं लेगा बिल्कुल अच्छे से पाइदान बन जाएगा कर दो बना है झाल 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 इस तरह से फ्रेंज आप सी लाई करते चले जाएं ये इसे लाई कर ली है ये मैंने पाईदान को कंप्लेट कर लिया है आपको कैसा लगा फ्रेंज को में जरूर बताना अगर आपने चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं के तो प्ले चैनल को सस्क्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें फ्रेंज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि और फ्रेंज की भी हैल्पोस के ये देखो फ्रेंज पूलती अच्छे से मैंने सील लिया है इसको अब मेरा पाइदन कम्पलेट हो चुका है थोड़ा सा सील ना बाकी है तो आपको ये कैसा लगए फ्रेंज कोमेंट्स में जुरूर बताना थैंक यू फ्रेंज मिल दे हैं नेक्स्ट वीडियो में ये देखो बहुती प्यारा पाइदन बनकर त्यार हो रहे हैं थैंक यू